हाई गाइज नवस्कार मैं मंद शीग और इस वीडियो में आज आपको इस्टील इस्ट्रक्चर में इस्टील बीम के बारे में बताऊंगा तो इस्टील बीम की क्वेश्चन मैं अज स्वालव करूँगा और अगर आपने इस इस chapter का previous lecture नहीं देखा तो पहले आप उससे देख लेंगे जिससे आपको इस chapter का जो concept है जो पूरा theory है जो formula है आपको वो अच्छे से समझ में आजाए फिर आप ये lecture देखेंगे तो आपको अच्छे तरीके से समझ में आएगा तो इसके लिए मैंने आपको एक अच्छा सा question लाया हुआ है आज स्टिल बीम का बहुत इच्छा question लाया हुआ है एक ऐसा question जिसमें तीन-तीन question मैंने दिया हुआ है आपको ठीक है तो question पहले देखते हैं ISMB 500 has been used for effective span 5 meter एक ISMB section है जो कि I section है यहाँ पर last में B लिखा है तो B का मतलब क्या होता है beam section और यह I section के रूप में ज्यादा होता है आपका तो यह beam section है एक प्रकार से तो ISMB 500 आपको एक section दिया गया है जो कि जिसका effective span 5 meter है एक ऐसा beam जो कि ISMB 500 का यूज किया गया है और उसका effective span कितना है 5 meter है find super imposed load on beam आपको क्या निकालना है super imposed load कि उस beam के ऊपर कितना अध्यारोपित भार लगा हुआ है कितना live load लगा हुआ है वो निकालना है आपको इस तीन condition के लिए तीनों condition दिया गया है देखे जब भी exam में question पूछा जाएगा न तो वो तीनों condition एक साथ नहीं दिया जाएगा इन में से कोई एक condition ही देगा आपको ठीक है तो मैंने क्या किया है कि एक ही question लिखा हुआ है उसी एक question में तीनों condition लिख दिया हुआ है जिस जितने भी type से question आपको पूछे जाते हैं तो पहला condition क्या है दबीम सुट भी सेफ इन बैंडिंग यहनि आपको वो सूपर इंपोस लोड निकालना है जिस पर यह बीम आपका बैंडिंग में सेफ हो यहनि कितना maximum बैंडिंग उसका जो stress है उस लोड को बियर कर सकता है वो हमें यहापर find out करना है दूसरा question है आपका the beam should be safe in shear कितना उस पर सूपर इंपोस लोड आए कि beam shear में सेफ हो यहनि उसके अंतरगत जो उसके अंदर shear stress है उतना होना चाहिए कि उस सूपर इंपोस लोड को बियर कर सके थर्ड है आपका the beam should be safe in deflection और वो deflection में safe हो ठीक है तो ऐसा नहीं है कि हमें केवल एक ही super imposed load निकालना है और वो एक ही super imposed load यह तीनों के लिए क्या हो safe हो ऐसा नहीं है यहाँ पर तीन question दिये गए है तो हमें देखिए पहला condition क्या है कि आपको bone load निकालना है जो कि beam bending में safe हो और maximum load को bear कर सके ठीक है उसी प्रकार shear में उसी प्रकार deflection में तो पहला condition के लिए question solve करते हैं solve question number a के लिए ठीक है अब मैं आपको बता दू कि एक होता है आपका maximum bending stress या कह सकते हैं permissible bending stress ठीक है समझे पहले चीज़ों को आप तीनों condition के लिए पहले मैं बता दे रहा हूं पहला number होता है permissible bending stress ठीक है second होता है permissible seer stress and third होता है permissible deflection यह तो permissible होता है permissible का मतलब होता है maximum होता है इससे ज्यादा देखे बीम पे हमेशा इतना लोड नहीं लगाना चाहिए कि इसससे ज्यादा bending stress हो इससे ज्यादा हमेशा तो अगर देखा जाए किसी भी बीम का जो permissible bending stress होता है वो कितना होता है वो होता है 0.66 fy और permissible shear stress कितना होता है 0.4 fy और permissible deflection कितना होता है spawned by 325 ये तो हो गया permissible आपका अब लोड आपका कुछ भी हो सकता है उस लोड के वज़ा से जो आपका actual permissible bending stress है देखिए actual bending stress actual मैंने से लगा रहा कि जितना लोड लगा होगा वो actual होगा ये तो permissible है ये maximum है कि इससे ज्यादा नहीं होना चाहिए इससे हमेशा कम होना चाहिए ये actual bending stress actual में कितना है बीम पर इसी प्रकार आप निकालेंगे actual shear stress और इसी प्रकार आप निकालेंगे actual deflection देखो actual का मतलब ये होता है कि बीम पर actual में कितना है और permissible का मतलब ये होता है कि कितना होना चाहिए इससे ज्यादा नहीं होना चाहिए अगर इससे ज्यादा हो गया actual आपका तो वो आपका बीम फेल हो जाएगा देखिए अगर कभी भी actual bending stress जो beam पे लगा हुआ है वो permissible bending stress से ज़्यादा हो जाएगा तो beam bending में फेल हो जाएगा अगर आपका actual shear stress का value permissible shear stress से ज़्यादा हो जाएगा तो beam shear में फेल हो जाएगा अगर actual deflection permissible deflection से ज़्यादा हो जाए तो आपका beam जो है deflection में फेल हो जाएगा मैंने concept समझी आप ये तो वो चीज है जो permissible मैंने लिखा हुआ है formula लिखा हुआ है कि इससे ज़्यादा कभी भी नहीं होना चाहिए हमेशा permissible का जो value होता है वो actual से हमेशा ज़्यादा होना चाहिए जब एक प्रकार से आप कह सकते हैं कि जो हमारा self strength है जो हमारा खुद का strength है वो हमेशा ज़्यादा होना चाहिए compare to जो हमारे उपर load लगा हुआ है तबी तो safer हैगा अगर strength से ज़्यादा load लग गया यानि हमारे पास जो stress है उससे ज़्यादा अगर load लग गया तो क्या हो गया हम fail हो जाएंगे तुरंट तो वही चीज यहाँ पर है यह limit है आपका इससे ज़्यादा यह एक जो मैंने यहाँ value लिखा हुआ है यह is code का value है य permissible bending stress 0.66 fy से ज़्यादा नहीं होना चाहिए permissible shear stress 0.4 fy से ज़्यादा नहीं होना चाहिए और किसी भी बीम का permissible deflection span by 325 से ज़्यादा नहीं होना चाहिए यह जो तीनों पॉइंट मैंने लिखा हुआ है यह comparative exam में बहुत ज्यादा पूशता है बहुत ज्यादा exam में पूशता है तो यह आप value याद रखेंगे ठीक है अब यहाँ पर देखिए जैसा जैसा इस्टील का grade होगा वैसा वैसा यह value बदल सकता है आपका अगर बात करें हम f.e.2 का केवल अगर f.e.2 के लिए permissible bending stress देखा जाए तो कितना हो जाएगा 0.66 into fy का value 2.2 रखेंगे तो हो जाएगा 165 newton per millimetre square अगर f.e.2 के लिए हम shear stress का value निकालें तो 0.4 into 200 करेंगे तो यह हो जाएगा 100 newton per millimetre square और span by 325 यहाँ grade नहीं है यह तो length पे depend करता है कितना length होगा उसके recording तो कई बार question में क्या होता है grade नहीं देता है steel का तो हम अपने से मान लेंगे कि माना f.e.2 grade के लिए आपको value याद कर लिजी इस चीज को क्यों कि आपके इस chapter में जितने भी question दिये गया है वो सारे question जो f.e.2 के लिए ही दिया गया है ठीक है वैसे मैंने formula आपको बता दिया गया है बता दिया है कि कैसे यह value निकालते है f.y की form में मैंने formula आपको बता दिया है 0.66 f.y होता है 0 लेकिन अगर grade बदलेगा तो आप यह value बदल लेंगे आपको याद होना चाहिए लेकिन इस chapter में आपको जितने भी question मिलेंगे न वो सब f.e.2 के लिए ही मिलेंगे तो आप यह value याद भी कर सकते हैं कि permissible bending stress जो आपका होता है 165 newton per millimeter square होता है यह इससे ज्यादा मतलब इससे कम जो है आपका यह maximum है यह आपका maximum इससे ज्यादा नहीं होता है जो भी actual load आपका actual bending stress आएगा वो हमेशा 165 से कम ही होना चाहिए अगर यह actual bending stress 165 से ज्यादा होगा तो आप कहेंगे कि आपका यह bending में safe नहीं है कई बार question ऐसे भी आएगा तो आप पूछेगा कि बताईए क्या यह bending में safe है कि नहीं sear में safe है कि नहीं deflection में safe है कि नहीं तो आप वहाँ पर ऐसे ही value निकालेंगे आप permissible bending stress याद कर लिजिए 165 है फिर actual bending stress निकालें और यह value अगर 165 से कम होगा तो आप कहेंगे कि safe है और अगर ज्यादा होगा तो कहेंगे safe नहीं है इसी प्रकार यह दोनों भी है आपका ठीक है तो permissible shear stress कितना होता है आपका 100 newton per mm2 यह दोनों value आप याद रखेंगे हमेशा bending stress कितना होगा 165 shear stress कितना होगा 100 यह आपका permissible है ठीक है और यह जो actual है आपका इससे ज़्यादा कभी भी नहीं होना चाहिए आपका तो मैं आपको बता दू कि actual bending stress कैसे निकालते हैं यह तो value होगी आपको याद करने वाली यह तीनों value आप कैसे निकालेंगे इसके formula मैं यहीं आपको बता दे रहा हूँ actual bending stress निकालते हैं आप इसको हम denote करते हैं F से stress होता है B से bending होता है तो bending stress हो गया यहाँ पर लिख दीजी actual तो यह होगे actual bending stress इसका formula होता है moment upon में section modulus ZXX इस formula से आप हमेशा beam का actual bending stress निकालेंगे actual shear stress की बात अगर हम करें तो कैसे निकालेंगे stress बराबर होता है force upon area यहीं sear force upon shear area इस formula से आप क्या निकालेंगे actual shear stress निकालेंगे और deflection कैसे निकालेंगे deflection के लिए आपको formula मालूम है कि अगर simply supported beam अगर मालेजे दिया गया है और उस पर UDL लगा है तो क्या होता है अगर हम UDL की बात करें और simply supported beam की बात करें के अवल तो deflection का formula होता है पांच बटे 384 WL की पावर 4 अपान में EI यह formula होता है वैसे यहाँ जितने भी question दिये गए है न वो सब UDL वाले ही question है और सब simply supported beam के ही question है तो आप यह formula deflection का याद कर लिजिए पांच बटे 384 WL की पावर 4 अपान में EI तो आप कैसे एक बाद मैं फिर से concept बता रहा हूँ अगर question में यह पूछता है कि आप बताईए कि क्या beam bending में safe है कि नहीं सियर में safe है कि नहीं deflection में safe है कि नहीं आप क्या काम करेंगे आप यह तीनों value निकाल लेंगे यह value आपको याद है कि permissible bending stress 165 permissible shear stress 100 और यह deflection L का value span का value रखके निकाल लेंगे ठीक है उसके बाद आप निकालेंगे actual bending stress इस formula से shear stress निकालेंगे actual इस formula से और deflection निकालेंगे यह जो तीनों value आएगा वो तीनों value इन तीनों value से ज़्यादा नहीं होना चाहिए हमें ऐसा कम होना चाहिए अगर कम है तो safe है otherwise unsafe है बात सोने आई आपको तो देखिए एक बाद फिर इससे इस पर चर्चा करते हैं आपको जब आप निकालेंगे actual bending stress m upon z x x m क्या है bending moment है maximum bending moment है तो moment का formula आप जानते हैं simply supported beam और UDL के लिए क्या होता है wl square by 8 अगर point load लगा हुआ है simply beam है तो क्या होजागा wl by 4 लेकिन आपको जितने भी question मिलेंगे वो सारे question आपको UDL वाले मिलेंगे और simply supported beam वाले मिलेंगे तो आप formula याद रखेंगे wl square by 8 ठीक है वैसे बहुत से ऐसे lecture है जिसमें मैंने क्यों formula ही यह सब बताया हुआ है आपको सोम में भी मैंने आपको बताया हुआ है कि point load में कौन सा formula यूज करते है UDL में क्या होता है Cantilure में क्या होता है सब कुछ बताया हुआ है वहाँ पर आपको तो और ZXX क्या है यह section modulus यह कहां से आप निकालेंगे यह value आप निकालेंगे steel table से देखे लेंगे steel table में आपको ZXX का value मिल जाएगा मैं आपको यह और बता दूए formula बना कहां से है देखिए हम लोग सोम में पढ़े है जो bending equation होता है bending equation क्या होता है M upon I is equal to F upon Y सब लोग जानत इस formula को यहां से F is equal to क्या होता है F is equal to होता है M into Y upon में I F is equal to M upon में I यह Y नीचे ले लेंगे Y F is equal to M upon I upon Y को क्या बोलते है section modulus बोलते हैं आपको क्या होता है Z ठीक है लेकिन beam के case में हमेशा moment of inertia जो होता है और section modulus होता है वो X X के axis के about में हमेशा लेते हैं तो इसलिए यहां पर क्या होता है I X X हो जाता है beam के case में और यह Z X X हो जाता है तो F is equal to क्या हो गया M upon में Z X X यहां से यह formula बन गया और यह stress का formula यह stress का formula आप जानत क्या होता है जब CR stress निकालेंगे तो CR force अपान में CR area हो जाएगा CR force कैसे निकालते हैं simply supported beam के लिए UDL के लिए क्या होता है WL by 2 अगर simply beam point load यूज करते हैं तो क्या हो जागा W by 2 cantilever beam point load के लिए क्या हो जाएगा W cantilever UDL के लिए क्या हो जाएगा W into L ठीक है तो यह formula हो गए अगर माली जी अब यहाँ पर देखिए जो question है यह नहीं बोला गया है कि आपका इसमें safe है या unsafe यह में नहीं निकालना यहाँ पर यह कह दिया गया है कि the beam should be safe in bending आपका जो beam है वो bending में safe है तो कितना super imposed load लगेगा यहाँ पर condition में बोल दिया गया है कि safe है हमें यह चेक नही permissible और actual दोनों को equal लेके solve करेंगे क्योंकि आपका जो actual का यह value है इसके equal अगर आता है तो भी आपका safe है या कम आता है तब भी safe है तो जब यहाँ condition जो दिया गया है कि आपका यह safe है तो हम क्या काम करेंगे permissible bending stress एक्चुल बाणिंग इस्ट्रेस के उक्वल लेके चलेंगे परिमिसिबल 的ac 본ुल true sax यहां से能टे मिल जाएगा बासवन मुंजरी चलिए स्टार्ट करते हैं । वैसे मनें आपको इसते नों क्विस्टनग का फूरा पोंसेप्ट बता दिया है시에 यही concept आपका जो है किवल इसी question के लिए नहीं बल्कि इस chapter के सभी question के लिए लागू हो गया आपका अगर आपको बस इतना सा समझ में आ गया तो इस chapter के सभी question आप solve कर सकते हैं पहला condition में आ जाएए आप एक बात तो यह का आप मान लेंगे कि एफिडाइसो यूज किया गया है जब question में नहीं दिया गया तो एफिडाइसो आप मान के चलेंगे ठीक है तो question number A start करते हैं और जो भी steel table से value लेना होगा वो हम steel table से ले लेंगे उसी समय ले लेंगे from steel table चलिए जो आवज सकता परिगूस समय हम लोग ले लेंगे ठीक है तो सबसे पहला number हम solve करते हैं मैंने आपको बताया कि यहां पर permissible permissible bending stress is equal to actual bending stress यह लेकर चलेंगे हम यहां पर जब पहले से condition दे दिया जाए कि दोनों safe है यह नहीं पूछा गया कि safe है कि unsafe है तो हम क्या करेंगे दोनों को equal लेकर चलेंगे equal लेने पर भी क्या होता है आपका beam bending में safe रहेगा equal पर भी safe रहता है अब देखे पर permissible bending stress का value कितना मैंने आपको बताया 165 और actual bending stress का formula मैंने अभी आपको बताया क्या बताया वैसे एक लोग symbol यूज कर लेते हैं चलिए symbol क्या है permissible bending stress को बोलते है F B से bending stress हो गया लिख देंगे permissible यहां लिख देंगे F B actual ठीक है तो यह value 165 लेके चलेंगे और इसका formula मैंने आपको क्या बताया M upon ZXX यह value आप लेंगे ठीक है 165 is equal to M upon ZXX M क्या है maximum bending moment है तो M का value हम निकाल लेंगे M का value कैसे निकाल लेंगे अब देखिए bending moment M is equal to W L square by 8 बास्वन में आई W L square by 8 यहां पर value रखेंगे आप W हमें नहीं पता है W ही तो find out करना है हमें L का value कितना है देखिए L का value है आपका 5 meter तो कितना इसको M में सबको लेके चलेंगे आप ठीक है किसमें लेके चलेंगे आप millimeter में या तो अगर आप चाहो तो meter में लेके चल सकते हैं तेकि यहां पर मैंने जो stress लिया है वो किसमें लिया हुआ है Newton पर millimeter square में तो M M में लेके चलेंगे L का value कितना है आपका 5000 का square by 8 solve करेंगे कितना हो जाएगा यह यहाँ जाएगा 3.125 इंटू 10 की power 6 W Newton पर millimeter unit पर आप ध्यान देंगे W के form में मैंने इसको निकाल दिया तो M का value किसमें रखेंगे W के form में रख देंगे 3.125 इंटू 10 की power 6 और W अपान में ZXX तो still table से आप क्या value ले लेंगे ZXX still table से हम ले लेंगे तो ZXX का value देखो मैं still table से आपको बता रहा हूँ ISMB 500 के लिए ZXX का जो value है वो दिया गया है 1808.7 1808.7 centimeter cube में दिया गया है इसे millimeter cube में बना लेंगे तो क्या हो जाएगा 1808.7 into 10 की power 3 millimeter की power 3 तो यह हो गया ZXX का value यहाँ पर रख लेंगे 1808.7 into 10 की power 3 अब देखो इस equation में क्या unknown है क्यवल W unknown है और W का value आप निकाल सकते हैं बासवन में आई की नहीं आपको फिर से समझ यह हमें क्या करना permissible bending stress is equal to actual bending stress कर दिया permissible bending stress आप 165 याद कर लीजिए feed ISO के लिए होता है और actual bending stress का formula M upon ZXX होता है और M का value आप कैसे निकाल लेंगे W L square by 8 से निकाल लेंगे W के terms में निकाल लेंगे और ZXX का value है जो आप still table से देख के लिखे लेंगे अब यहाँ से W का value आप निकाल लेंगे तो क्या हो जाएगा W आपका यह हो जाएगा 165 इंटू 1808.7 इंटू 10 की power 3 divided by answer या आपका आगे 95.49 निउटन पर मिली मीटर यहाँ से जो W निकल के आया हुआ है आपका यह है total load क्योंकि यहाँ formula में जो W L square by 8 लिखा है यह total load होता है यह super imposed load नहीं है तो हमें निकालना क्या है हमें निकालना super imposed load तो इसका formula क्या होता है देखिए super imposed load W1 is equal to अगर super imposed load को हम W2 मान लेजिए चलिए W2 total W total load माइनस total load माइनस self weight of beam यही formula होता है super imposed load कैसे निकालते है total load में से self weight of beam हम माइनस कर देते हैं तो super imposed load आ जाता है यहीं कह सकते है W2 is equal to total load मान लेजिए W है माइनस W1 तो total load कितना है आपका 95.49 Newton per millimeter माइनस W1 W1 क्या है self weight of beam self weight of beam को आप steel table से लेंगे self weight of beam W1 steel table में देखिए कितना दिया गया है यहाँ पर steel table में आपका दिया गया है W 83.9 kg में दिया गया है आपका यह ठीक है 83.9 kg में दिया गया है आपका kg अब हमें इसे जो है किसमे बना लेंगे इसे हम चेंज़ कर लेंगे Newton per millimeter में देखिए यह point load में दे दिया गया है यहाँ पर बच्चे बहुँ ज़्यादा गलती कर देंगे यह kg में दिया गया है आपका ठीक है तो हम इसे चेंज़ कर लेंगे किसमे 83.9 इंटू 10 का multiply करेंगे तो Newton में हो जाएगा यह किसमें हो जाएगा आपका यह Newton में हो जाएगा और length से divide कर दीजिए divide by 5000 तो पर millimeter आ जाएगा आपका यह बासोर में आई कि नहीं है आपको वैसे यह per meter में दिया गया है आपको Newton per meter में यह value दिया गयाता यह kilogram per meter में दिया गया है इसे mm में change कर लेंगे तो एक meter में 1000 mm होता है ठीक है यह value solve करेंगे कितना आ जाएगा देखिए Newton per mm में से निकाला मैंने क्योंकि आपका ये भी Newton per mm में आया हुआ है 83.9 into 10 divided by 1000 तो 0.839 हो गये आपका ये 0.839 Newton per mm तो ये self weight of beam जो आपका आगया यहाँ पर value रखेंगे 0.839 Newton per mm ये हो जाएगा minus 95.49 94.651 Newton per mm ये आपका अंसर आगया बासवन में आई तो देखें आपको steel table से क्या-क्या value लेना होगा एक तो ZXX का value लेना होगा और दूसरा self weight of beam ये दो value लेना होगा तो देखें हमें super impossible question में पूछा गया था बहुत ही असानी से मैंने solve कर लिया ठीक है तो मैं आशा करता हूँ कि आपको बहुत अच्छे सा स्वन में आ गया होगा बहुत जदा tough ये question नहीं है ठीक है चलिए अब हमें start करते है second condition इसका जो है second condition क्या है तो second condition है the beam should be safe in sear ठीक है the beam should be safe in sear अब यहां से start करते हैं चलिए अब देखे जेट डेक्सक्स का value इस टील टेबल यहां इस question में तो इसकी आवर सकता पर गी तो मैंने ले लिया अब आगे चलके देखेंगे किसका जोद परता है ठीक है question number B beam में क्या निकालेंगे the beam should be safe in sear तो यहां पर हम solve करेंगे permissible लगाने का तरीका सब कुछ वही है permissible sear stress is equal to actual sear stress permissible sear stress जो है आपका कितना लेके चलेंगे 100 newton per millimetre मैंने अभी आपको बताया feed high so के लिए actual sear stress का formula क्या है sear force upon me sear area तो 100 is equal to sear force पहले निकाल लेते हैं चलिए तो sear force कैसे निकालेंगे आप sear force 25 ismb के लिए sear area का मैं एक table आपको बनवा दूँगा वैसे उसमें आप formula याद कर लेंगे sear area का formula होता है d into thickness of wave d into t w d क्या है depth of beam और t w क्या है thickness of wave तो यहाँ पर d का value कितना होता है यह जो ismb 500 लिखा गया है ना यह 500 ही आपका depth of wave होता है into t w t w का value हम कहां से लेंगे steel table से लेंगे तो steel table से लेंगे d का value आपका 500 mm हो गया और t w का value कितना हो जाएगा thickness of wave 10.2 दिया गया है आपको ठीक है यह value कितना लेंगे 10.2 mm में है यह 10.2 mm ठीक है तो shear area कैसे निकाल लेंगे आप 500 into 10.2 तो यहाँ से w का value निकाल लेंगे 100 into 500 into 10.2 divided by 2500 यह आगे आपका 204 Newton पर mm ठीक है ठीक है तो यह जो w आया हुआ है क्या है आपका यह total load है अब हम क्या करेंगे super imposed load निकालेंगे तो total load में से self weight of beam हम क्या करेंगे minus कर देंगे तो total load आपका कितना आ गया यहाँ पर total load आपका आ गया 204 Newton पर mm और self weight of beam तो आपका वही है जो हमने steel table से लिया हुआ है from steel table self weight of beam एक बार मैंने लिखा गुआ था वही चीज रहेगा आपका वो ती beam तो वही है beam तो change किया नहीं गया है तो beam आपका वही रहेगा कितना है 0.839 Newton पर mm तो यहाँ पे आप value रख देंगे यह तो कितना हो जाएगा आपका यह 204 minus 0.839 203.16 Newton पर mm ठीक है अब हम बात करते हैं इसी प्रकार जो तीसरे टाइब जो तीसरा condition है ठीक है उसको लगाते है तीसरा condition है the beam should be safe in deflection deflection में जब safe है तो यहाँ भी वैसी solve करेंगे permissible deflection is equal to actual deflection तो permissible deflection कैसे निकालेंगे span by 325 actual deflection का फॉर्मुला 5 बटी 384 WL की पावर 4 अपान में EI ठीक है यह simply supported beam के लिए है जब UDL लगा होता है span का value 5000 mm सबको mm मिले के चलना जिसे आप गलतने करें 5 बटी 384 into W find out करना है आपको L का value 5000 mm दिया गया है 5000 की पावर 4 अपान में E E का value हम लोग जानते हैं young modulus है steel के लिए 2 into 10 की पावर 5 न्यूटन पर मिलीमीटर स्क्वायर होता है ये value हम सब लोग को पता है ठीक है तो E का value रखेंगे 2 into 10 की पावर 5 into I I यहाँ पर हम ऐसा IXX लेते हैं तो IXX हम कहां से ले लेंगे steel table से ले लेंगे तो steel table से IXX का value देखे दिया गया है 45,218.3 45,218.3 और इसका unit दिया गया है मिलीमीटर की पावर 4 में तो यहाँ value रखेंगे 45,218.3 यहाँ से W का value हम निकाल देंगे solve करके क्या हो जाएगा आपका 5000 into 384 into 2 into 10 to the power 5 into 45,218.3 divide by 325 into 5 into 5000 की पावर 4 यहाँ पर यह value बहुत ही कम आ गया 0.0170 इस question में deflection का value बहुत जादा कम आ गया 0.0170 आ गया इतना load रहेगा तब जाके deflection में safe रहेगा तो यहाँ पर तो self weight जो है जादा आ गया आपका तो यह deflection में safe यहाँ पर नहीं है इसको fill से solve कर लेते हैं गवाद चेक कर लेते हैं इड गया इसक्वादा कर लेते इसक्वादा बहाँ पर gef täक अ नहीं кад पर arena क्या řिछ परेते हैं क्या इसएो अ समल कर फिवड़ सेiddग हो घईक्थज अ इस टील टेबल से वेलू इक बार वो चेक कर लेते हैं इसका आई एक्सिक्स का वेलू नीली मीटर में दिया गया है दोटे टीली में दोड़ी का बार वेलूए दोड़ी का वेलूए से वेलूए भी कर दोटें दोड़ी का लेलूए कैनला से वेलूए 12 तरूए वैसी सेंटीमीटर की पावर 4 होना चाहिए यहाँ पर ठीक है यह सेंटीमीटर की पावर यहाँ पर 4 होना चाहिए गलत दिया गया यहाँ पर यह स्टील टेबल का वैलू हो सकता है गलत दिया गया हुआ इसे में यूनिट का यह आपका सेंटीमीटर की पावर 4 में दिया देना चाहिए वहाँ गलत प्रिंट हो गया है तो जब मिलिमीटर में बनाएंगे तो क्या होगा 10 की पावर 4 का मल्टिप्लाई हो जाएगा ठीक है जब इसे mm में चंद के क्या हो जाएगा 45218.3 इंटू 10 की पावर 4 मिलिमीटर की पावर 4 तो यह वैलू कितना हो जाएगा आपका फिर यह वैलू आपका हो जाएगा 0.0170 इंटू 10 की पावर 4 170 हो जाएगा फिर आपका यह ठीक है न्यूटन पर मिलिमीटर अब यह वैलू आप यहां रख देंगे यह क्या है आपका टोटल लोड है तो यहां रखेंगे कितना 170 170 में माइनस करेंगे 0.839 169.161 तो इस प्रकार आपका सुपर इंपोस्ट लोड निकल यह यह तीन टाइप के क्वेस्टन आपको एकजाम में आ सकता है और ऐसा नहीं कि तीनो एक साथ दे देगा जब भी देगा कोई एक देगा ठीक है तो मैंने जान बुझ कि यह तीनो कंडिशन का एक ही क्व पता दिया क्योंकि यह तीनो क्वेस्टन अलग-अलग से लिखता तो इसमें कोई फैदा नहीं था एक ही क्वेस्टन लिखे मैंने तीन कंडिशन लिख दिया और आपको बहुत अच्छे से समझ में आग्या होगा